व तो डे वेल इस्टार्ट डासीफिकेशन ऑफ घियर्स ठीक है आज हम क्लासिफिकेशन ऑफ ग्यार्स पढ़ाहंगे तो जो गेर्स आप यह वो ब्रॉडली 4 टैप्स आपके क्लासिफाई किये जाते हैं मैं आपको बता देता हूं वह 4 टैप्स कौन कौन से होते हैं सब्सक्राइब की क्लासिफिकेशन के अंदर सब्सक्राइब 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 अब जैसे कि मैंने आपको यह बता देता हूं में लिए यूज किये जाते हैं गेर्स को हम इसलिए यूज करते हैं ताकि आप पावर को ट्रांस्मिट कर सकें या टॉर्क को ट्रांस्मिट कर सकें अब यहां पर क्या होता है जब दो चीच चाहिए पावर को ट्रांस्मिट करने के लिए इस फिगर के अंदर दिख रहा है तो एक छोटा वाला जो गेर होता उसको आप बोलते हैं और एक जो बड़ा वाला गेर होता आप उसे गेर ही बोलते हैं इसको वी भी बोल सकते हैं वैसे वी ठीक है अब इन गियर को हम किसके उपर मांड कर देते हैं शाफ के ओपर मांड कर देते हैं अगर मैं आपको side view में दिखा हूं तो यह शाफ ieldी जर इसके axis से है थे तो शाफ से आप इसे मांड कर देते हैं तो spur gears, ऐसे gears होते हैं, जिनके जो teeths cut होते हैं, वो parallel to one another होते हैं, means अगर axis of the shaft यह है, और gear के tooth कटे होंगे, तो वो आपके parallel में कटे होगे, ठीक है, तो first point आपका है, तो तीट्स आर पैलर टूदा एक्सिस ऑफ दशाफ्ट सेकेंड थिंग है कि जो इसकी गियर तो उतकी प्रोफाइल होगी इन केस ऑफ यह इस पर गियर डाट इस इन वाल्यूट करो इन वाल्यूट की टैप से होता है मैं आपको बताता हूँ सिमिलर भी यहां देखिया यह डाटनम डाटनम जो भी मैं आपको बता रहा हूँ वो डिफरेंट टैमिलाजीज है गियर्स की जो मैं आपके लिए नाच्ट वीडियो बनांगा उसमें आपको क्लियर हो जाएगा तो टर्मिनलाजीज की डिफरेंट वीडियोस होगी यह मैंने आपको इन्वल्यूट प्रोफाइल बना के दिखाए कि इन्वल्यूट तीत किस टाइप से होता है यह इन्वल्यूट प्रोफाइल किस टाइप से होता है चिक है किसी भी तीत की अब यह पिनियन के उपर भी ह होगी इन वल्यूट और गियर के उपर भी होगी मींस वील के उपर भी होगी सब्सक्राइब के इस टाइप के गियर के उपर सिर्फ और सिर्फ रेडियल टाइप का लोड लगता है यहां पर सिर्फ और सिर्फ रेडियल लोड लगता है रेडियल लोड क्या होता है जो रेडि करता हें और आपको पूरा इस पर गेयर बतातु है इस पर गेर इंदर अधर एक डिफरेंस होता है कि इसके अंदर जो तो नवा स्वांगे नेख आपके स्ट्रेट लोते हैं स्पार्ट भी बोल सकते हैं यह लिए दियुट्ट हैं एक डेपा लेडग होता है गेर्स होते हैं इसके अंदर जो आपके गेर के तीट सोते हैं वो किस टाइप सो में होंगे तो इन्वल्यूटी बड़ और वो किसी एंगल पर होते हैं इस शाफ्ट से आपका जो गेर का तीट है वो इस साइड कटा हुआ तो यहां पर अगर मैंने कोई अंगल माल लिया सपोज मैं आप का माल ले तो यहां पर इसके बीच में फाइंगल है तो यहां यहां बेकि राइट हैंड़ के तीट्स कटें तो यह किसी एंगल पर हैं तो उपर वाले को मैं बोलताओ right-handed halical teeth और नीचे वाले को बोलता हूं left-handed क्योंकि left-hand side में cut हो रखें, that is your LHS means left-handed sided halical teeth, तो ये किसी angle पर आप right-hand वाला जो होगा, वो left-hand वाले के शाथ mashing में आता है gear, ठीक है, और जो आपका left-hand है, वो right-hand वाले के profile होती है that is also involved इसके अंदर भी आपकी involved profile होती है secondly इसके अंदर यह जो छोटा gear है देखो यह दो बड़े और छोटे gear है तो इसके अंदर जो छोटा gear है उसको हम बोलते हैं pinion similarly जो मैंने आपको spur gear में बताया था और इसको बोलते हैं हम gear ओके तो यह भी आपका clockwise और anticlockwise move करता है आप इसके अंदर दो टाइप से लोड लगते हैं मैं आपको लोड जरूर बता देता हूं इसके अंदर दो टाइप से लोड लगते हैं एक तो radial load होता है और एक thrust load होता है thrust means any pressure which is exerted means जब यह gear इसके ओपर force लगा रहा है यह gear इसके ओपर force लगा है तो बीच में यहां फिर आपके sides में thrust generate हो रहा है तो उसको मैंने यहां पर thrust load बोला हुआ है और एक आपका radial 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 मतलब जो radius के along होता है ठीक है अब दोनों gears के अंदर क्या difference था इसके अंदर जो इसके geared tooth होते है that is always your at any angle that is not as helix angle for helical gears और इसके अंदर straight होते हैं ठीक है आगर इन दोनों का type का helical gear होता है जिसको हम herringbone gear बोलते हैं ठीक है it is also a type of your helical gear तो मैं आपको अभी इसका diagram बना कर show करता हूं ओकी आपका याप herringbone gears तो herringbone gears क्या होते हैं अभी हमने पढ़ा helical gear के अंदर क्या पढ़ाता हमने कि आपके left-handed sided जो होते हैं right-handed sided वाले के साथ mashing में होते हैं या फिर आपके जो right-handed होते हैं वो left-handed या left-handed जो होते हैं वो right-handed वाले के साथ में supposed हो सकते हैं vice versa ठीक है तो but helical gear के अंदर उस टाइम पर क्या होता है जब हम helical gear पढ़ते हैं तो helical gear के अंदर दो type के load लगते हैं तो आपका radial load लगता है ठीक है और secondly आपका thrust load लगता है ठीक है तो जो thrust load है वो ज्यादा लगेगा अगर हम इस thrust load को remove करना है तो इसका एक और type होता है जिसका हम बोलते है आपस में बैलन्स हो जाएंगी लइक कैसे होती है मैंस आपको शो 술ड करता है जांता है जा कि वह गैसे होती है ज्योंब आपको शो करता हूँ। सबोज्द यह आपका रैइट हैं तो यह रैट हैं स्रफ ट्रॉट जर्राइट कर रहा है इस साइड। यह fasc84 यह यहां पर लोगिने लोग और चो यहां पर भी थित्रसट हो रहे हैं चोड़की एकोल ममाउट में इस साइड भी आपका फोर्स लगरोगा उसमर यह तो यह धोनों फोर्स आपस में कैंशल हो झाएंगे और डालेश्ञ कोंगे अगर यह forces आपके balance हो जाते हैं, तो आपका कोई भी thrust load apply नहीं होता, और जब हम इस type के herringbone helical gears को use करते हैं, तो सिर्फ और सिफ यह pallor shaft के case में use किये जाते हैं, when they are used only for pallor shaft, यहां पर मैंने लिखा हुआ है, they are used only for the pallor shafts, and equal or opposite thrust reaction, balancing each other, so imposing no thrust load, क्योंकि वो भी कोई भी thrust load, produce नहीं करते मैंने आपको बताया हैं, और जो two helical gears होते हैं with opposite end of helix, opposite end of helix का मतलब क्या है, अपोजित end of helix का मतलब होता है left-handed और right-handed जो आपके helical gears, मैंने आपके helix बताये, उसको हम कहते हैं, ठीक है, तो अब हम further पढ़ते हैं, थोड़ी दीर में, babal gears and warm gears, third one is your babal gears, तो babal gears क्या होते हैं, जो mainly 90 degree पर power को transmit करते हैं, ठीक है, आप एक shaft और दूसरे shaft के बीच में 90 degree का angle होगा, जब वो power को transmit कर रहे होंगे, सबसे best example और live example में आपको इसका देता हूँ, यह differential में use होता है, differential in your four wheel drive, means cars के अंदर, यह आपके buses के अंदर भी use हो सकता है, और differential को हम use कर सकते हैं, trucks के अंदर भी, means heavy duty vehicles के अंदर भी use कर सकते हैं, तो यहां पर देखिए एक तरीके का आपका यह small gear है, यहां से आपकी power transmitter हो रही है, पावर 90 degree पर जा रही है, और जब यह यहां base से जा रही है, अगर मैं इसको base बोलू, तो यह देखिए जब base से जा रही है power, तो यहां पर center of the shaft के साथ, this is your shaft, तो center of the shaft के साथ, किस type का angle बना रही है, cone type, इसको हम बोलते है, truncted cone, मैंने लिखा हूँ है, these gears have the shape of truncted cone, इसका truncted cone से मतलब क्या है, base के साथ, यह कोई angle बनाती है, जहां पर cone बन जाता है, इसको हम बोलते है, truncted, और यह चोटे वाले को क्या बोलते है, pinion में ली, तो जो pinion है, वो इस बड़े वाले gear के उपर roll out करता है, rotate करता है, जब यह rotate करेगा, तो यह आगे-ागे power को transmit करेगा, और यहां पर इसको move करवाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से power को transmit करते हैं, इसके अंदर देखिए, second point मैंने mention करा हुए, the size of gear tooth including thickness and height, जो इसकी thickness है, जो इसकी मोटाई है, और जो इसकी height है, ठीक है, मोटाई और height के अंदर फर्क है, height means कितने उपर लगा हुए, decrease होती रहती है, towards the apex of the cone, ज इस तरीके से हम apex का मतलब होता है, यह चोज जो है, इसको हम बोलते हैं, apex, इस apex की तरफ बढ़ते हैं, तो जो आपकी height होती है, यह वो decrease होती जाती है, thickness के साथ-साथ as compared to the base, जीक है, तो यह आपर देखिए, towards the apex of the cone decreases, क्या क्या decrease होती है, thickness as well as your height, कि इसकी gear tooth की, जीक है, यह teeth are cut, straight and spiral, या तो इसको हम straight cut कर सकते हैं, spiral का मतलब होता है, tiny angle, means type of helical, okay, इसके ओपर भी दो type के load लगेंगे, देखिए, अंदर की तरफ तो radial load लगेगा, ठीक है, अंदर की तरफ तो radial load लगेगा, ठीक है, और यहां से thrust load लगेगा, जब यह move करेगा, तो, चाहिए यह अंद की तरफ भी लग सकता है, ठीक है, तो यह thrust load लगेगा, ठीक है, तो radial and thrust loads on the shaft, अब जैसे मैंने आपको बताया है, यह तब यूस किया जाता है, जब आपको power को 90 degree पर transmit करना हो, जरूरी नहीं है, it is not a rigid, 90 से थोड़ा सा more भी हो सकता, 90 से थोड़ा सा less भी हो सकता है, in that case, you will use the babble gears, okay, next is your warm gears, warm gears के अंदर there are two things which you have to remember, first is your warm, ठीक है, warm, warm के उपर क्या होते है, threaded like structures होते हैं, means threads होते हैं, आप जो threads होते हैं, वो single start thread भी हो सकते हैं, हो multi start threads हो सकते हैं, two types के threads हो सकते हैं, single start मतलब जब आपने एक वार उसे move किया, तो कितना upward moment लिया, जब वो multi start मतलब two से more times, means जब आपने एक वार two rotations दी तो कितना आप हो किया, ठीक है, तो thread की moment को बताता है, वो multipoint, multi start thread और single start thread, ठीक है, तो जो warm होता है, ये two type के threads से मिलकर बनता है, और जो warm wheel है, ठीक है, warm wheel आपका rotate करता है, जैसे आपके threads move करते हैं, जैसे कि आपने rack and thingan arrangement सुना होतों, ठीक है, अब इसके अंदर क्या है, these are used when the axes of which do not intersect, जब इनकी axis कहीं पर meet नहीं करती हैं, देखिए, इसकी axis अलग है, और ये जो यहां पर shaft है, इसकी axis अलग है, तो दौनों की axis एक दूसरे से अलग होती हैं, कहीं पर intersect नहीं होती, 90 degree पर होती है, are perpendicular to each other, देखिए, एक दूसरे के perpendicular हैं, इसकी axis, अब warm wheel जब वो इस warm की उपर rotate करें, तो warm और जो आपका warm wheel इन दौनों के पीछ में जो connection है, वो 90 degree का है, means perpendicular है, ठीक है, second, इसके उपर आपके दोनों type के load लगते हैं, high radial load भी लगता है और high thrust load भी लगता है, high radial load भी लगता है, high thrust load भी लगता है, warm के उपर और warm wheel के उपर, किसके उपर radial लगेगा, जो circle होगा, उसके उपर radial load लगेगा, circle कौन से है, इसके अंदर, warm wheel आपका circle है, तो इसके उपर radial load लगेगा, radius के long load लगेगा, ठीक है, but आप जो आका warm wheel है, उसके उपर तो radial load लगेगा, but high radial load, और thrust load किसके उपर लगेगा warm के उपर देखे बाहर की तरफ इसको खीचेगा तो high thrust load लगेगा अब high thrust load warm के उपर लगता है high thrust load और warm wheel के उपर लगता है high radial load अब इस टाइप के जो warm gears होते हैं warm gears are mainly categorized by high speed reduction ratio इसके अंदर हम speed को सबसे जादा कम कर सकते हैं speed को reduce करने के लिए इस टाइप के gears को यूज करते हैं यहां देखिए मैंने last point में लिखा हुआ है categorized by high speed reduction ratio इस टाइप ऑफ gears are used for reducing the high speed initially बहुत जल्दी high speed को क्या कर देते हैं low कर देते हैं reduce करने के काम आते हैं type के gear को हम बोलते है warm gears तो मैंने आज आपको classification of gear पढ़ाया next मैं आपको gear trains पढ़ा सकता हूँ और nomenclature okay thanks for the video please like subscribe and share my channel